गौरी बाजार में दिन दहाडी दू लड़कियों पर एसिट अटैक का मामला सामने आया है आपको बता दें कि ये पूरा मामला गौरी बाजार थाना शेत्र के गौरी हाटा रोड इस्तेते देव गाउं मोड के समीप का है जानकारी के मुताबिक गौरी बाजार थाना शेत्र के एक गाउं की रहने वाली दो लड़किया निजी अस्पताल पर काम करती है वो घड से निजी अस्पताल पर काम करने के लिए लगबग सुभा 10 बज निकली थी अचानक अग्यात युव को द्वारा उन पर एसिट अटैक किया गया जिसके बाद दोनों लड़कियां जुलस गई आनन्फानन में दोनों लड़कियों को निजी अस्पताल में भरती कराये गया है जहां हालत गंभीर देखते हुए डॉक्टरों ने मेडिकल कॉलेज देवरिया के लिए रैफर कर दिया है गटना की जानकारी होते ही पुलिस अदिक्षक संकल्प शर्मा गटना अस्तल पर पहुँचे और जांच कर जल्दी आरोपियों को पकड़ने की बात कही है हमारे समवादाता रमन तिवारी लगातार इस गटना पर नजर बनाये हुए है ये देवरिया जनपत में गौरी बजार थाना क्षेतर का मामला है जिसमें दो यूगतियों पर जिनकी उम्र लगबग 25 वर्ष है किसी अग्यात विक्तियों द्वारा जो लंशील पदार पेखने का ये प्रकरन सामने आया है पुलिस ने तुरंद सूचना मिलते ही घाहल यूवतियों को हॉस्पिरिल पहुंचाया है जैसा कि डॉक्टर ने बताया कि उनकी इस्तिती ठीक है को इसकी बात नहीं है जो ये जिन भी लोगों ने एकटना की उनके बारे में हम लोगों के पास डेफिनेट लीड्स है तीन टीमें हम ने इसमें गिरफतारी के लिए बिनाई हुई है और जल्दी ही इन बदमाशों की गिरफतारी पुलिस द्वारा कर ली जाएगी